Hello students, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे Economic Policy के बारे में, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे मॉनेटरी और fiscal policy के बारे में। ये जो टॉपिक है ये NET का यूनिट वन का सिलेबस है। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा कि आप लोग, अ, एक नोट्स कॉपी बना लीजिए और नोट्स इसमें लिखते जाइए। तो स्टार्ट करते हैं, क्या होता है monetary policy. Monetary policy is the macroeconomic policy laid down by the central bank. It involves management of money supply and interest rate and is demand side economic policy used by the government of a country to achieve macroeconomic objective like inflation, consumption, growth and liquidity. तो मॉनेटरी पॉलिसी जो होता है, सबसे पहला पॉइंट आपको ये समझना है कि ये जो बनाया जाता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू बनाया जाता है, सॉरी सेंट्रल बैंक के थ्रू। सेंट्रल बैंक मतलब आरबीआई। तो जो आरबीआई होती है वो मॉनेटरी पॉलिसी बनाती है। और वो मॉनेटरी पॉलिसी में होता क्या है, जैसा कि नाम मॉनेटरी है तो मनी से रिलेटेड है, तो इसका मतलब ये मनी सप्लाई से रिलेटेड चीज़ें इसमें देखी जाती हैं। तो मनी सप्लाई से रिलेटेड चीज़ें क्या होंगी, तो यहाँ पे हो गया इंटरेस्ट रेट, ठीक है। गवर्नमेंट यहाँ पे इंटरेस्ट रेट को मैनिपुलेट करती है मार्केट के हिसाब से। मार्केट में इन्फ्लेशन को देख के वो इंटरेस्ट रेट को ऊपर नीचे करती है। अगर उसको लगता है कि इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है तो इंटरेस्ट रेट को कम करती है, ठीक है। ऐसे जो डिसीजंस होते हैं ये आरबीआई लेती है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट लेती है मॉनेटरी पॉलिसी के फॉर्म में। तो मॉनेटरी पॉलिसी में इंटरेस्ट रेट को, मनी सप्लाई को रेगुलेट किया जाता है ताकि हम इन्फ्लेशन हो गया, कंजप्शन हो गया, ग्रोथ हो गया और लिक्विडिटी को मेंटेन कर सकें। नेक्स्ट आते हैं description. In India monetary policy of the Reserve Bank of India is aimed at managing the quantity of money in order to meet the requirement of the different sector of the economy and to increase the pace of economic growth. तो मतलब क्या हुआ कि मॉनेटरी पॉलिसी में रिजर्व बैंक को जो मेजर चैलेंज इंडिया में है वो है कि इस तरीके से मनी को सप्लाई, मनी सप्लाई को मेंटेन करे ताकि जितने भी डिफरेंट सेक्टर हैं सब जगह पे मनी यूटिलाइज हो सके और इकोनॉमी ग्रोथ हो सके। तो जब भी कोई भी कंट्री अपना मॉनेटरी पॉलिसी बनाती है, जैसे इंडिया ही अगर अपना मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई बनाएगी तो इस चीज़ का ध्यान रखेगी कि जो मनी है वो हर एक सेक्टर में इक्वली सप्लाई हो सके और उससे इकोनॉमी ग्रोथ कर सके। नेक्स्ट आते हैं, the RBI implements the monetary policy through the open market operation, bank rate, reserve system, credit control policy, moral persuasion and through many other instrument. तो मॉनेटरी पॉलिसी को रेगुलेट करने के लिए, मार्केट में इन्फ्लुएन इन्फ्लेशन को रेगुलेट करने के लिए गवर्नमेंट अलग अलग मॉनेटरी पॉलिसी लेके आती है, जैसे ओपन मार्केट ऑपरेशन हो गया। तो ओपन मार्केट ऑपरेशन में क्या होता है, गवर्नमेंट अपने खुद के जो बॉन्ड्स होते हैं उसको सेल करती है। बैंक रेट पॉलिसी में जो बैंक रेट होता है जिस पे बैंक पैसा लेता है आरबीआई से, उसको रेट कम ज़्यादा करने का काम करती है गवर्नमेंट। उसके बाद रिजर्व सिस्टम में आपका कैश रिजर्व रेशियो और एसएलआर आ जाता है, तो इसको ज़्यादा कम मेंटेन कराने का काम हो गया। क्रेडिट कंट्रोल पॉलिसी में कितना क्रेडिट मार्केट में देना है, कितना नहीं देना है, वो सब चीज़ें हो गई। मॉरल सुएशन में हो गया कि किसी एक सेक्टर पे ध्यान देना है कि वहाँ पे क्रेडिट देने की ज़रूरत है कि नहीं है। तो अलग अलग तरीके से मॉनेटरी पॉलिसीज़ जो होती हैं वो हेल्प करती हैं गवर्नमेंट को इन्फ्लेशन मेंटेन करने के लिए। तो इसमें आपको ये जितने भी मेजर्स दिए गए हैं, कैसे कैसे मॉनेटरी पॉलिसी को इम्प्लीमेंट किया जाता है, ये सारे पॉइंट्स आप लोग लर्न कर लेंगे। Using any of these instrument, मतलब इंस्ट्रूमेंट जितने भी हैं सब बढ़िया से लर्न कर लीजिएगा, कोई भी इंस्ट्रूमेंट के बारे में पूछ सकता है। Using any of these instrument will leads to the change in the interest rate और money supply in the economy. Monetary policy can the expansionary and the contractionary in the nature. Increase money supply and reducing interest rate indicate the expansionary policy and the reserve of these is the contrary monetary policy. तो दो नया कॉन्सेप्ट इसमें आया हुआ है, एक आपका आया है एक्सपेंशनरी पॉलिसी, एक आ रहा है कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्टनरी पॉलिसी। तो एक्सपेंशनरी पॉलिसी क्या होगा कि जहाँ पर मनी सप्लाई गवर्नमेंट बढ़ाएगी और इंटरेस्ट को रिड्यूस करेगी, ठीक है। जब इन्फ्लेशन का स्थिति नहीं होता, मतलब मार्केट में पैसे की कमी होती है, तो वहाँ पे गवर्नमेंट एक्सपेंशनरी पॉलिसी लगाती है, वहाँ पे एक्सपेंशन का सोचती है। तो जब एक्सपेंशन का कैसे सोचेगी, जब मनी सप्लाई बढ़ाएगी और इंटरेस्ट रेट घटाएगी, तभी तो लोग मार्केट में पैसा लेने के लिए आएँगे, तभी तो मार्केट में पैसा होगा। और कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी में क्या होता है, इसका उल्टा होता है, यहाँ पे मनी सप्लाई कम कर देते हैं, इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं। तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नया पॉइंट है, इसको आप लोग पॉइंट में लिख लीजिए अपने पास। नेक्स्ट आते हैं, for instance liquidity is an is important for an economy for surplus growth. The to maintain the liquidity the RBI is dependent on the monetary policy. By purchasing bond through the open market the RBI introduce money in the system and reduce the interest rate. तो यहाँ पे क्या बता रहा है कि अगर अलग-अलग तरीका होता है जो कि आरबीआई अपने मॉनेटरी पॉलिसी को लगा के कैश के लेवल को मेंटेन करती है। तो यहाँ पे अब ये बता रहा है कि जो आरबीआई है वो ओपन मार्केट ऑपरेशंस के थ्रू भी बहुत सारा कैश जो है वो मैनेज करती है। तो ओपन मार्केट ऑपरेशन का जो पॉलिसी लगा के अगर आरबीआई को लगता है तो बहुत सारा पैसा मार्केट से निकाल लेती है, और अगर उसको लगता है कि मार्केट में पैसे की प्रॉब्लम है तो ओपन मार्केट ऑपरेशन के थ्रू बॉन्ड का पेमेंट कर देती है। तो उससे क्या होता है, मार्केट में खूब सारा पेमेंट आ जाता है, तो पैसे की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है। तो दोनों ही चीज़ें हैं, ठीक है। अगर उसको लगता है कि हाँ हमें मार्केट में पैसा ज़्यादा है तो ओपन मार्केट ऑपरेशन में बॉन्ड सेल करके पैसा ले आएगी, और अगर आ, पैसा कम है तो उसको फिर यहाँ पे परचेस कर लेगी और पेमेंट जो है वो पब्लिक को दे देती है। तो अच्छा खासा लिक्विड मार्केट में आ जाता है। नेक्स्ट आते हैं क्या होता है fiscal policy. Fiscal policy is means by which a government adjust its spending level and tax rate to monitor the influence of national economy. It is a sister strategy of the monetary policy through which the central bank influences a nation's money supply. These two policies are used in various combinations to direct the country's economic goal. Here, uh, here a look to uh, how the fiscal policy work, how it uh, must be monitored and how it must be implemented may affect the different people in a country. तो fiscal policy क्या होता है, यहाँ पे टैक्सेशन से रिलेटेड जो गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं वो fiscal policy के पार्ट होते हैं, और fiscal policy और मॉनेटरी पॉलिसी साथ में मिल के गवर्नमेंट एक साथ उनको इम्प्लीमेंट कराती है ताकि वो चाहे तो चेंजेस को जो भी चेंज करना चाहती है वो चेंज कर सके। तो इसके लिए fiscal policy भी बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट उसका है। तो अब fiscal policy को समझते हैं क्या होता है fiscal policy. तो before the Great Depression where the latest from the nine to October 29, 1929, one of one set of the America's entry in the World War Second, the government approaches to the economy was laissez-faire. Following World War Second, it was determined that the government has to take a proactive role in the economy to regulate unemployment, business cycle, inflation, and the cost of the money by using mixed monetary and fiscal policy depending on uh, depending on the political orientation and the philosophies of those in the power at a particular time. One policies may dominate other.
Government can control the economic phenomena. तो ये स्टार्ट कब से हुआ, ये बता रहे हैं कि 29 अक्टूबर 1929 में जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड में जब अमेरिका ने पार्ट लिया था, तो उस कंडीशन में इकोनॉमी की हालत बहुत ख़राब थी। तो उस समय से गवर्नमेंट मॉनेटरी पॉलिसी और फिजिकल पॉलिसी दोनों साथ में आ, लगाने लगी मार्केट में इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में। नेक्स्ट आते हैं fiscal policy is means by which a government adjust its spending level and tax rate to monitor and influence the nation economy. तो फिजिकल पॉलिसी के हेल्प से क्या होता है, गवर्नमेंट जो खर्चा करती है, गवर्नमेंट के जो भी खर्चे होते हैं उसको उसको मेंटेन करने के लिए गवर्नमेंट टैक्स रेट लगाती है। अगर बहुत ज़्यादा खर्चा हो गया तो गवर्नमेंट हाई टैक्स लेती है। फिस्कल पॉलिसी मतलब फिस्कल पॉलिसी टोटली आपका डायरेक्टली रिलेट करता है टैक्सेशन से। It is a sister strategy of the monetary policy through which a central bank influences the nation's money supply. ये एक सिस्टर स्ट्रैटेजी है मॉनेटरी पॉलिसी का, मतलब ये मॉनेटरी पॉलिसी के साथ साथ लगाया जाता है ताकि एक ग्रेट इन्फ्लुएंस हो सके इकोनॉमी में सेंट्रल गवर्नमेंट का। सेंट्रल गवर्नमेंट जो भी डिसीजन ले वो सही तरीके से इम्प्लीमेंट हो सके, इसीलिए फिजिकल पॉलिसी और मॉनेटरी पॉलिसी को दोनों साथ में इम्प्लीमेंट किया जाता है। Using a mix monetary and fiscal policy government can control economic phenomena. तो दोनों पॉलिसी को साथ में लगाने से गवर्नमेंट इस सारे प्रॉब्लम्स को आराम से मैनेज कर लेती है। Thank you students, हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Thank you.